जय माँ काली मित्रों, आपका हमारे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय ये है कि क्या आपको भी गंदे सपने आते हैं। देखिए, आपने देखा होगा बहुत से लोग ये कहते हैं कि हमें सपने अच्छे नहीं दिखाई देते, यानी सपनों में वो कुछ ऐसी चीज़ें देखते हैं जिससे कि उनका मन विचलित हो जाता है। जब वो पूजा करने बैठते हैं तो पूजा करते समय भी उन्हें अपने जो स्वप्न के दृश्य हैं वो बार-बार दिखाई देते हैं और उनको कुछ ऐसे दृश्य दिखाई देते हैं जिनके बारे में वो कभी सोचते भी नहीं हैं। या कुछ लोग जो खराब मानसिकता वाले होते हैं उनको तो ये बात कही जा सकती है कि आपकी मानसिकता खराब है तो इसलिए आपको गंदे सपने आते हैं। लेकिन जो व्यक्ति पूजा पाठ करने वाला होता है या जो अच्छी प्रवृत्ति का व्यक्ति होता है उसको भी स्वप्न में गंदे दृश्य दिखाई देते हैं, या वो अपने आप को किसी मुसीबत में फंसा हुआ देखता है, या लड़ाई झगड़े के सपने देखता है, या भूत प्रेत के सपने देखता है, या किसी भी प्रकार की गलत क्रिया के सपने देखता है। तो उसका क्या कारण होता है, क्यों ये सपने आते हैं, कौन आपको इस तरह के सपने देता है? देखिए, जब भी जब भी आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई नकारात्मक शक्ति लगी होती है, यानी आपके ऊपर अगर किसी भी व्यक्ति ने या तो तंत्र किया होता है या काला जादू किया होता है, या कोई भी प्रेत आपके घर में भेजा जाता है, या आपको कहीं से भी प्रेत लग जाता है, ऐसा नहीं होता है कि आपको घर में प्रेत ही भेजा जाए। बहुत से लोग यही कहते हैं, पूछा में भी ये बात हमारे सामने आती है कि माँ जो ये प्रेत हमारे घर में भेजा गया है या जो प्रेत बाधा है वो किसने भेजी है या किसने हमारे ऊपर करवाया है, कौन है वो व्यक्ति, हमारा रिश्तेदार है या कोई अन्य व्यक्ति है। लेकिन माँ सीधा स्पष्ट शब्दों में कहती है कि अगर आपको जो भी भेजा गया है उसके नाम जानने के बजाय अगर आप इसको हटाने का प्रयास करते हैं तो वो सबसे अच्छी बात होती है, क्योंकि ज़रूरी है कि आप इसको हटाएं, ना कि इस चक्कर में पड़े कि किसने भेजा है। क्योंकि जहाँ पर आपको ये पता चल जाता है कि ये किसने भेजा है तो आप उसको छोड़ करके कि कैसे हटाना है, आप उसके चक्कर में लग जाते हैं कि उसको किसी भी प्रकार से हमें सबक सिखाना है, या हम उससे लड़ेंगे या झगड़ेंगे या बहस करेंगे जा करके कि आपने हमारे साथ ऐसा क्यों किया। लेकिन बहस करने से इन चीज़ों में कोई लाभ नहीं होता है। आपका प्रयास ही होता है कि इस जो भी ये बाधा, प्रेत बाधा आपको भेजी गई है, इसको हटाया जाए।
तो जब भी आपको प्रेत बाधा लगेगी या कभी भी आपको झपेट आएगी, झपेट का अर्थ होता है कि आप किसी नकारात्मक शक्ति के कहीं ना कहीं संपर्क में आ जाते हो। एक तो ऐसा होता है कि आप पूर्णतः आपके साथ जो है नकारात्मक शक्ति लग जाती है। एक ऐसा होता है कि नकारात्मक शक्ति आपको छू के चली जाती है, तो ऐसी परिस्थिति में जो है आपको उसका प्रभाव जरूर आता है, वो पूरी तरह लग नहीं पाती। तो वही चीज़ होती है जब या तो आपको झपेट आती है या फिर आपको कोई प्रेत बाधा लग जाती है, तो ऐसी स्थिति में आपको गंदे सपने आने शुरू हो जाते हैं। आपको ऐसा भी स्वप्न दिखाई देता है कि कोई आपके साथ गलत क्रिया कर रहा है, आपको ऐसा भी दिखाई देता है कि कोई रात को आपके पास बैठ गया है, आपको ऐसा भी लगता है कि जैसे आप कहीं जा रहे हैं और किसी ने आपको पकड़ लिया है, कभी आपको चुड़ैल दिखाई देती है, कभी आपको भूत दिखाई देता है, कभी आपको कोई लड़ता झगड़ता दिखाई देता है, कभी आपको ऐसा लगता है कि कोई मुझे मारने आ रहा है। मतलब बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको दिखाई देती हैं और जब सपने आते हैं तो आप उनसे विचलित होते हो। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि प्रेत बाधा आपको लग चुकी है। तो उसके लिए क्या करना होता है, जब भी आपको यह स्थिति बने कि आपको गंदे सपने आने शुरू हो जाएं, तो उसके लिए आपको अपने पूजा पाठ में परिवर्तन करना होता है। आपको क्या करना होता है, आपको एक तो कवच का पाठ करना होता है, आपको एक दुर्गा कवच का पाठ प्रारंभ कर देना चाहिए। दूसरा, आपको जो है बजरंग बाण का पाठ प्रारंभ कर देना चाहिए। बजरंग बाण का जल अभिमंत्रित करके वो पीना चाहिए। जब आप रात को सोएं तो रात को सोते समय आप जो है नाम जाप करें, अपने इष्ट का नाम जाप करें, या फिर हो सके तो अगर आप शुद्ध अवस्था में हैं तो उस समय पर कवच का पाठ करके सोएं, यानी दुर्गा कवच का पाठ करके आप सोएं अगर शुद्ध अवस्था में होते हैं। अगर शुद्ध अवस्था में नहीं है तो आप नाम जाप कर सकते हैं। अगर आपको चालीसा याद है, जैसे हनुमान चालीसा है, अगर आपको वो कंठस्थ है तो आप हनुमान चालीसा का पाठ करते हुए सो सकते हैं। तो अगर आप ये करते हैं तो आपको जितने गंदे सपने आते हैं वो गंदे सपने आने बंद हो जाएंगे। साथ ही घर में बजरंग बाण का अनुष्ठान करें, या तो 11 दिन का करें, 21 दिन का करें या 41 दिन का करें। जितना आपका सामर्थ्य है उसी सामर्थ्य के अनुसार आप बजरंग बाण का अनुष्ठान करें और उसमें जो है आपको 11, 21 या 51 जितनी भी आपकी सामर्थ्य है उतने बजरंग बाण के पाठ करें। तो जैसे जैसे आप पाठ करेंगे आपको गंदे सपने दिखने बंद हो जाएंगे और आपका जो चित्त है वो भी प्रसन्न रहेगा, आपका मन भी शांत होगा और आपके विचार भी शुद्ध होंगे। तो इन छोटे उपायों के करने से आपके जो ये स्वप्न हैं आने बंद हो जाएंगे। तो मित्रों, ये थी जानकारी आप सभी के लिए। माँ भगवती से यही प्रार्थना करते हैं कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे, आप पे अपना पूर्ण आशीर्वाद बना के रखें। आपसे फिर मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।